नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज हम बनाने वाले हैं aam ka sukha achar. बहुत ही बढ़िया और सिंपल तरीके से मैं बताने वाला हूं और इस अचार में कौन-कौन से मसाला पड़ने वाले हैं वो बहुत ही बढ़िया बताऊंगा दोस्तों। तो वीडियो में बने रहिए और अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर एक किलो आम ले लिया हूँ दोस्तों। ये आम बहुत ही खट्टा है दोस्तों। तो आम लेने के बाद मैं यहाँ पर एक आम के यहाँ पर चार टुकड़े कर लिया हूँ दोस्तों। ये देखिए दोस्तों, मैंने यहाँ पर एक आम के चार टुकड़े किया हूँ। तो अब हमें इसे सुखाना है दोस्तों। इस आम को मैं फ़ैन के नीचे सुखा रहा हूँ दोस्तों और एक दिन के बाद मैं यहाँ पर आपको दिखा रहा हूँ कि यहाँ पर हमारे एक दिन के बाद हमारा आम यहाँ पर सूख के रेडी हो गया है। कुछ इस तरीके से सूख के रेडी हो गया है और अब हमें इसे रख लेना है। और अब हम आपको बताएंगे मसाला कैसे तैयार करते हैं। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर एक चम्मच मेथी के दाने ऐड करूँगा। इसके बाद एक चम्मच जीरा ऐड करूँगा और इसके बाद एक चम्मच काली वाली राई ऐड करूँगा। इसके बाद मैं यहाँ पर दो चम्मच सौंफ ऐड करूँगा। बहुत बढ़िया दोस्तों टेस्ट आएगा। तो दो चम्मच सौंफ और एक चम्मच मैं यहाँ पर अजवाइन ऐड किया हूँ दोस्तों। और सभी चीज़ों को लो फ्लेम में दोस्तों इसको हमें रोस्ट करना है दोस्तों। तो दो से तीन मिनट तक आपको इस तरह चम्मच से इसको अलट पलट करके रोस्ट कर लेना है दोस्तों। जब आपका बहुत बढ़िया खुशबू आने लगे तो इसको हम फ्लेम को ऑफ कर देंगे और ठंडा होने के बाद इसे दरदरा ग्राइंड कर लेंगे दोस्तों। फिर उसके बाद दोस्तों अचार में सूखा डालते हैं वो हम आपको बताने वाले हैं। तो एक चम्मच मैं यहाँ पर अचार वाला दाल लिया हूँ और एक चम्मच कलौंजी लिया हूँ काली वाली और एक चम्मच सौंफ ऐड किया हूँ। तो तीनों चीज़ों को पहले मैं दो मिनट तक हल्के रोस्ट कर लूँगा दोस्तों मीडियम फ्लेम में। तो दो मिनट तक आपको इस तरह से रोस्ट करना है। तो ये पूरे जो खड़े रहेंगे वो अचार में ऐसे ही खड़े खड़े डालेंगे दोस्तों। तो इसको हम रख लेंगे साइड में। और अब हम यहाँ पर मसाले ग्राइंड कर लिए हैं। ये देखिए दोस्तों, मैं आपको दिखाता हूँ कितना मैं दरदरा इसको ग्राइंड किया हूँ। ये देखिए दरदरा रहेगा ना तो अचार बहुत बढ़िया दोस्तों स्वादिष्ट लगेगा। और अब हम यहाँ पर ऐड करेंगे दस से बारह कलियाँ लहसुन की। आप इसे मसाले में ऐड कर दीजिए, बहुत ही बढ़िया है लगता है दोस्तों। और ग्राइंडिंग जार में ऐड करके मसालों के साथ मैं ग्राइंड कर लिया हूँ। अब हम अपने आम की तरफ आ गए हैं, जो सूखा आम है उसको तरफ आने के बाद अब हम यहाँ पर मसाले ऐड करेंगे।
जो हम मसाले ग्राइंड करके रखे थे उसको ऐड कर देंगे और एक चम्मच हम यहाँ पर हल्दी पाउडर ऐड करेंगे। और इसके बाद मैं यहाँ पर दो चम्मच लाल मिर्च पाउडर ऐड करूँगा और दो चम्मच धनिया पाउडर ऐड करूँगा। इसके बाद दोस्तों हम यहाँ पर खड़े जो थोड़ा सा रोस्ट किए थे दाल अचार और कलौंजी और सौंफ, वो हम रोस्ट करके ऐड करेंगे। फिर उसके बाद मैं यहाँ पर दो चम्मच भर के नमक ऐड किया हूँ और इसके बाद मैं यहाँ पर सरसों का तेल ऐड करूँगा दो चम्मच। तो दो चम्मच मैं यहाँ पर सरसों का तेल ऐड किया हूँ दोस्तों और अच्छी तरह से दोस्तों हाथों से दोस्तों मिक्स करना है। हाथों से मिक्स करने से क्या है कि आम में जितना मसाला हम ऐड किए ना वो आम में अच्छी तरह से लपट जाएगा और फिर हमारा अचार बहुत ही स्वादिष्ट बनेगा दोस्तों। तो यहाँ पर हमारा aam ka sukha achar बन के रेडी हो गया है दोस्तों। अब हम इस अचार को एक बर्नी में ऐड करेंगे। तो बर्नी में दोस्तों हमें यहाँ पर ऐड कर देना है और बर्नी जब आम ऐड हो जाए तब हम बर्नी के ऊपर कपड़ा लगाकर इसको दो से तीन दिन के लिए धूप में रखना है और फिर उसके बाद आपका ये aam ka sukha achar खाने लायक बन जाएगा दोस्तों। आई होप आपको aam ka sukha achar का वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया होगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि मैं ऐसा वीडियो लाता रहता हूँ। फिर मिलते हैं।